Hey guys, welcome back to my YouTube channel Jamshed style blog. So guys, आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूं इंडिया की एक और न्यू अपकमिंग बाइक के बारे में जो कि होंडा की तरफ से रहने वाली है, जिसका नाम है honda rebel two fifty. तो गाइस ये जो बाइक है इंडियन टू मार्केट में आपको बहुत जल्द देखने को मिलने वाली है। तो गाइस इस बाइक के बारे में आपको फुल डिटेल्स के साथ मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये बाइक के प्राइस क्या रहने वाले हैं, इस बाइक की क्या लॉन्चिंग डेट रहने वाली है और क्या न्यू फीचर्स आपको इस बाइक के अंदर देखने को मिलने वाले हैं। तो गाइस वीडियो जो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाली है लाइक फैंस के लिए जो भी इस बाइक को परचेज करने का वेट कर रहे हैं। तो गाइस आज की इस वीडियो में आपको फुल डिटेल के साथ बता दूंगा कि इस बाइक की लॉन्चिंग डेट क्या रहने वाली है और क्या आपको इस बाइक के अंदर प्राइस देखने को मिलने वाले हैं और क्या क्या फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं इस बाइक के लाइक इंजन डिटेल्स के बारे में, जो कि आपको मिलने वाला है two hundred forty nine C C water cooled four stroke single cylinder electronic controlled fuel injection के साथ देखने को मिलने वाला है। वहीं अगर मैं बात करूं इस बाइक के मैक्सिमम पावर के बारे में, जो कि आपको मिलने वाली है twenty six H P with nine thousand five hundred R P M के साथ देखने को मिलने वाली है। और फ्रेंड्स मैं बात करूं इस बाइक के मैक्सिमम टॉर्क के बारे में, तो टॉर्क जो आपको मिलने वाला है वो twenty two N M with seven thousand seven hundred fifty R P M के साथ देखने को मिलने वाला है। और फ्रेंड्स बात कर लेते हैं नंबर ऑफ गियर्स के बारे में, तो जी हाँ फ्रेंड्स, इस बाइक के अंदर आपको सिक्स गियर बॉक्स टाइप देखने को मिलने वाला है। और फ्रेंड्स बात कर लेते हैं इस बाइक के माइलेज एंड टॉप स्पीड के बारे में, तो माइलेज जो लाइक जो रहने वाला है इस बाइक का वो twenty six kilometre per litre approximate देखने को मिलने वाला है। और फ्रेंड्स बात कर लेते हैं इस बाइक के ब्रेक्स एंड टायर्स के बारे में। लाइक फ्रंट ब्रेक की अगर मैं बात करूं तो इस बाइक के अंदर आपको हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक देखने को मिलने वाले हैं और रियर ब्रेक में भी आपको सेमी हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक देखने को मिलने वाले हैं। और फ्रेंड्स बात कर लेते हैं इस बाइक के अंदर लाइक सस्पेंशन एंड चेसिस के बारे में, तो फ्रंट सस्पेंशन के बारे में अगर मैं बात करूं तो टेलीस्कोप का सस्पेंशन देखने को मिलने वाला है। रियर सस्पेंशन आपको स्विमिंग ए आर एम का देखने को मिलने वाला है। और फ्रेम चेसिस की अगर मैं बात करूं जो कि डायमंड में देखने को मिलने वाली है। और फ्रेंड्स बात कर लेते हैं डायमेंशंस एंड वेट के बारे में। लाइक सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं सीट हाइट के बारे में, तो सीट हाइट जो आपको इस बाइक के अंदर six hundred ninety M M की देखने को मिलने वाली है। भाई अगर मैं बात करूँ ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में, जो कि आपको मिलने वाला है one hundred fifty M M का देखने को मिलने वाला है। अगर मैं बात करूँ इस बाइक के कर्व वेट के बारे में, जो कि आपको मिलने वाला है वन हंड्रेड सेवेंटी के जी का कर्व वेट देखने को मिलने। फ्रेंड्स साथ ही साथ बात कर लेते हैं इस बाइक के फ्यूल टैंक कैपेसिटी के बारे में। लाइक फ्यूल टैंक कैपेसिटी जो आपको मिलने वाली है वो इलेवन लीटर्स की देखने को मिलने वाली है। अब मैं बात कर लेता हूँ इस बाइक के इंस्ट्रूमेंट कंसोल फीचर्स के बारे में। Like speedometer, tachometer, trip meter, odometer, clock, fuel gauge, gear indicator, pass light, battery type, ये सारे के सारे ऑप्शंस इस बाइक के अंदर आपको डिजिटल ही देखने को मिलने वाले हैं। और अगर मैं लाइट की बात करूँ तो आपको हेडलाइट, टेल लाइट भी एल ई डी देखने को मिलने वाली है। तो गाइस बाइक जो है काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार रहने वाली है और लोगों को बेहद ये बाइक पसंद आने वाली है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं इस बाइक के एक्सपेक्टेड प्राइस के बारे में। तो गाइस इस बाइक के एक्सपेक्टेड जो प्राइस रहने वाले हैं वो one lakh ninety thousand rupees रहने वाले हैं। लाइक एक लाख नब्बे हज़ार रुपये इस बाइक के एक्सपेक्टेड प्राइस रहने वाले हैं। और ऑन रोड प्राइस के मैं बारे में बात करूं तो ऑन रोड प्राइस के बारे में आपको पता होगा कि हर जगह के अलग होते हैं, लाइक थोड़े बहुत ऊपर नीचे होते रहते हैं बट ज़्यादा नहीं होते हैं। तो गाइस अब मैं बात कर लेता हूँ फाइनल लॉन्चिंग डेट के बारे में। जैसे कि मैंने आपको बताया ये बाइक इंडिया की अपकमिंग बाइक रहने वाली है।
तो गाइस जैसे ही मुझे इस बाइक से कोई भी अपडेट, न्यू अपडेट मिलती रहेगी मैं आपको बताता रहूँगा। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो और आप इस बाइक को परचेज करना चाहते हो, वेट कर रहे हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को फॉलो कर सकते हैं। मैं न्यू से न्यू अपडेट आपको इस बाइक से लेकर के देता रहूँगा। तो चलिए गाइस मिलते हैं ऐसी एक और अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा और थोड़ा सा हमारा भी।